पनोर्मा ग्रुप जो सोचता है वो करता है आपके अपने सपनों का आशियाना और मैं हूँ आपके साथ हर्शितर प्रताप सिंग दिल्ली के आएस कोचिंग इंस्टिट्यूट के बेस्मेंट में पानी भर जारे के कारन तीन छात्रों ने अपनी जान गवा दी जिसको लेकर दिल्ली में लगतार बवाल मचा हुआ है लगतार जो छात्र है वहाँ पर वो विरोध प्रतर्शन कर रहे है सरकार के खिलाफ कोचिंग इंस्टिट्यूट के खिलाफ और अपनी मांगो को सरकार के सामने रख रहे है तो वहीं इस पूरे मामले को लेकर अब पटना में भी बवाल शुरू हो गया है जी हाँ पटना में भी छात्र संगठन द्वारा इस अपने मांगों को सामने रखते नजर आ रहे हैं छात्र और इस घटना में इस हाथसे में कड़ी से करी कारवाई करने की मांग कर रहे हैं बता दे दिल्ली के ओड राजेंडर नगर में छात्रों की मौत की घटना को लेकर पटना में भी छात्र आक्रोशित हो गये हैं मंगलवार के दिन छात्र संगठन दिशा की ओर से पतना के विखना पाहाडी इलाके में सरकार और MCD पर लापरवाई बरतने का रोप लगाते हुए प्रदर्शन किया गया है कि छात्रों की मौत नहीं बल की रिवस्था जनित हत्या की गई है छात्र इस पूरे मामले को लेकर अपनी मांगे सामने रख रहे हैं छात्रों की मांग है कि जिम्मेदार लोगों के खिलाफ सक्त कारवाई की जाए राव आई-एस कोचिंग के निदेशक की गिरफतारी हो छात्रों की सुरक्षा के लिए उचित रिवस्था बनाई जाए पटना के सभी कोचिंग संस्थानों में सेफटी मानकों की जाच की जाए कोचिंग संस्थानों में केंदर के गाइडलाइन्स के खिलाफ पढ़ाई ना हो बिल्डिंग के अगनी सुरक्षत बिल्डिंग कोड उचित विद्युती करण में भी कमी की बात कहते नजर आए हैं चात्र चात्र वारुनी ने बताया कि दिल्ली में तीन चात्रों की मौद दिल्ली सरकार MCD और प्रशासन की लापरवाही से हुई है यही हालात पटना के तमाम कोचिंग सेंटर में हैं यहां भी घुटन भरे कमरों में सैक्डो चात्र अपनी कच्छाएं अटेंट करते हैं कई चात्र कोचिंग संस्थानों में विहोश होकर गिर भी जाते हैं इस ठिती पर सरकार को जवाब देही लेनी चाहिए सरकार मौन है जवाब देही नहीं ले रही है ऐसे कोचिंग संस्थानों के उपर कारवाई हो विवस्ता में सुधार हो इसको लेकर प्रदर्शन कर रहे हैं वही पटना डी-म डॉक्टर चंदरशेकर सिंग ने पटना के कोचिंग संस्थानों के अंदर सेफटी मानकों की जाच के आदेश दिये हैं के लिए एक जाच दल का गठन किया गया है इसमें अनुमंडल पदाधिकारी अनुमंडर अगनी मिशन पदाधिकारी नगर कारेपालक पदाधिकारी अंचला दिकारी और थानेदार को शामिल किया गया है ये अपने अपने संबंदित शेत्र में कोचिंग संस्थानों के अंदर निबंधन की स्थिती, सुरक्षा मानकों के अनुपालन की स्थिती, बिल्डिंग बाइलोज, फायर एक्जिट की विवस्था, प्रवेश और निकासी द्वार की परयाप विवस्था, अकास्मित स्थि से निपटने के लिए सुविधा कोचिंग संस्थानों में है इस बिंदू पर जाच की जाएगी और इन तमाम मांगों को लेकर जो छात्र है वो पटना में भी अब प्रदर्शन करना शुनू कर चुके हैं दिल्ली में इस मुद्दे को लेकर लगतार छात्रों द्वारा विर लगा है तीन चात्रों ने इस घटना में जान गवादी है जिसमें बिहार की बेटी भी शामिल थी काफी में धावी चात्र थी दिल्ली कोचिंग इंस्ट्यूट में पढ़ने गई थी और उसने अपनी जान गवादी है केवल कोचिंग इंस्ट्यूट के लापरवाही के का और इसी मुद्दे को लेकर दिल्ली के बाद पटना में भी विरोध प्रदर्शन शुरू हो गया है छात्रों की क्या मांग है ये भी हमने आपको बताया फिलाल इस खबर में इतना ही आप आगे की खबरों के लिए देखते रहें सुजी पोस्ट लाइट इस वीडियो को ना भूले धन्यवाद